Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल पे आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे AMIKACIN INJECTION के बारे में। तो हम सीखेंगे उसकी PHARMACOLOGY, जिसके अंदर उसका BASIC USE के बारे में जानेंगे कि ये मेडिकेशन का BASIC USE क्या होता है, फिर ये किस तरह से अपना काम करती है, मतलब कि उसके मैकेनिज़्म, फिर उसकी वर्किंग क्या है, कि उसकी जो वर्किंग मोड ऑफ एक्शन जो हम कहते हैं, और किस तरह से उसके फार्माकोलॉजिकल एक्शन हमें मिलती है वो जानेंगे। फिर ज़रूरी है उसके सेफ़ डोज के बारे में जानना कि कितना डोज जो है वो सेफ़ होता है, और फिर आगे हम सीखेंगे उसके SIDE EFFECTS के बारे में और कॉन्ट्रा इंडिकेशंस, मतलब कि ऐसे कौन से कंडीशंस है कि जब AMIKACIN INJECTION को यूज़ ना करें। तो expert LECTURE by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for be in 1 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series and VIDEO LECTURE on app PharmaRocks. तो अगर आपके पास Android फ़ोन है तो PHARMAROCKS का Android ऐप डाउनलोड करिए गूगल प्ले स्टोर पर से। अगर आपके पास iPhone है तो ऐप स्टोर पर से भी आप ऐप को डाउनलोड कर सकेंगे। लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दी है। तो सबसे पहले समझिए AMIKACIN INJECTION के बारे में। तो व्हाट इज एमिकासिन? तो एमिकासिन एक एंटीबायोटिक है कि जो बहुत सारे अलग-अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शन को क्योर करने के लिए, ट्रीट करने के लिए हम यूज़ करते। तो ये फर्स्ट पॉइंट खास समझिए उसका कि amikacin is an antibiotic medication and use for a number of bacterial infection. बहुत सारे अलग-अलग जो बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होते हैं उनको ट्रीट करने के लिए ये इंजेक्शन को यूज़ किया जाता है। And amikacin is a aminoglycoside class of antibiotic drug. की जो एंटीबायोटिक्स के अंदर अलग-अलग जो क्लास होते हैं उसमें से एमिकासिन जो है वो एमिनोग्लाइकोसाइड है एंड एक एंटीबायोटिक मेडिकेशन है। और यहाँ पे टाइटल स्लाइड में भी हमने देखा था कि ये जो इंजेक्शन है वो इंट्रामस्कुलर एंड इंट्रावेनस दोनों तरीके से यूज़ किया जाता है। मतलब कि उसका जो इंजेक्शन है वो पर्सन को वेन में भी दिया जाता है इंट्रावेनसली एंड मसल्स के अंदर भी दिया जाता है, जिसको हम कहते हैं इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन। इवन आप उसका लेबल देखोगे तो लेबल पे भी यहाँ पे खास मेंशन है कि for intramuscular and IV use only, मतलब कि इंट्रामस्कुलर और इंट्रावेनसली ही ये इंजेक्शन देना है, कोई इसको सबक्यूटेनियसली या फिर दूसरे पेरेंटल रूट से इसको नहीं दे सकता। फिर उसके आप यहाँ पे स्ट्रेंथ देखोगे तो 500 mg है 2 ml के अंदर, मतलब कि 250 mg पर ml जो है वो उसका कंटेंट रहेगा। And amikacin was patented in 1971। 1971 में उसका पेटेंट जो है वो रजिस्टर हुआ था and came into commercial use in 1976। और जो कॉमर्शियल जो यूज़ होता है वो स्टार्ट हुआ 1976 से। तो ये स्लाइड में आपको क्या याद रखना है कि ये एक एंटीबायोटिक है, फिर बहुत सारे अलग-अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शन के अंदर ये यूज़ होता है। एमिनोग्लाइकोसाइड क्लास का एंटीबायोटिक कहा जाता है और इसको इंट्रावेनसली एंड इंट्रामस्कुलर ये दो तरीके से ही दिया जाता है पेशेंट को। अब समझे उसके BASIC USE के बारे में। तो एमिकासिन के BASIC USE क्या है? तो अभी जो हमने बात की कि बहुत सारे अलग-अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शन के ट्रीटमेंट में ये यूज़ होता है, तो ऐसे कौन से अलग-अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शन है कि वहाँ पे ये वाइडली यूज़ होता है? तो जैसे कि यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन है किसी को, कि जिसको हम कहते हैं यूटीआई, कि यूरिन इन्फेक्शन जो होता है, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन होता है, उस वक्त भी जब बैक्टीरिया के ज़्यादा ग्रोथ ना हो पर्सन की बॉडी के अंदर, ज़्यादा स्प्रेड ना हो वो बैक्टीरिया, उसके लिए भी ये इंजेक्शन यूज़ किया जाता है। Same like that bacterial infection related to the bones and their joint, मतलब कि जो बोन्स के जो जॉइंट होते हैं वहाँ पे समझो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण डैमेज हुआ है, इन्फ्लेमेशन हुआ है, इन्फेक्शन हुआ है, तो उसको क्योर करने के लिए भी ये एमिकासिन इंजेक्शन यूज़ किया जाता है एज अ एंटीबायोटिक, बिकॉज ये एक एंटीबायोटिक क्लास की मेडिकेशन है। और एंटीबायोटिक्स ऐसे होते कि जो हम कहते कि माइक्रोबियल, एंटी माइक्रोबियल कह सकते कि जो अलग-अलग बैक्टीरिया होते हैं, वायरस होते हैं, फंगाई होती है वगैरह के सामने यूज़ किया जाता है। तो वैसे ही एमिकासिन स्पेशली बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए यूज़ होता है। उसके अलावा आप देखो तो जो लंग्स रिलेटेड इन्फेक्शन है और उसमें भी पॉपुलर आप देखो तो ये जो न्यूमोनिया पर्सन्स को होते हैं, तो न्यूमोनिया के अंदर की जब pneumonia causes an accumulation of fluid in the alveoli, कि जो आपके लंग्स के अंदर हम सिंपल सादी भाषा में कहते हैं कि लंग्स के अंदर पानी भर जाना, पानी भर जाना मतलब कि जो फ्लूइड होता है, म्यूकस होता है, वो एक्सेसिव अमाउंट के अंदर आपके लंग्स के अंदर जमा होता है। और ये मेन रीज़न होता है कि जो न्यूमोनिया होने के लिए जो बैक्टीरिया रिस्पॉन्सिबल होते हैं उनकी, उनके इन्फेक्शन के कारण ये कंडीशन प्रोड्यूस होती है।
तो आगे वो बैक्टीरिया की ज़्यादा ग्रोथ ना हो और ग्रोथ इनहिबिट हो जाए, इसलिए एमिकासिन इंजेक्शन यूज़ होता है। फिर मेनिनजाइटिस कि जिसके अंदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है स्पेशली इन ब्रेन, कि ब्रेन के अंदर जब बैक्टीरिया अपना इन्फेक्शन करते हैं और वो अपने ब्रेन के जो लेयर होते हैं कि जो मेनिंजिस हम कहते हैं, तो वहाँ पे इन्फ्लेमेशन करवाते हैं, इन्फेक्शन करवाते हैं कि जिसको हम कहते हैं मेनिंजाइटिस। उसमें और ब्लड रिलेटेड इन्फेक्शन, उसमें भी थ्रोम्बोसाइटोपेनिया एक मेन है कि वो कंडीशन को भी ट्रीट करने के लिए एमिकासिन इंजेक्शन को यूज़ किया जाता है। And it is also use in hospitalize patient to prevent spread of infection cause by the bacteria. तो ये एक पॉइंट आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं BASIC USE के अंदर कि ये जो इंजेक्शन है वो जो हॉस्पिटलाइज पेशेंट होते हैं उनके अंदर जो इन्फेक्शन ज़्यादा फैले नहीं, उसका स्प्रेड ना हो ज़्यादा, उसके लिए भी ये इंजेक्शन दिया जाता है। तो अलग-अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शंस जैसे कि जॉइंट रिलेटेड इन्फेक्शन होना, इंट्रा एब्डोमिनल इन्फेक्शंस होना, मेनिंजाइटिस होना, न्यूमोनिया है, सेप्सिस मतलब कि जो घाव होते हैं वो सड़ना स्टार्ट करते हैं कई बार। तो जब किसी को सेप्सिस होता है तो वो आगे फैले नहीं, उसके लिए भी ये इंजेक्शन देने से जो क्योर होना स्टार्ट हो जाता है। Urinary tract infection and TB के अंदर भी ये यूज़ किया जाता है कि जब किसी को मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट है तो उस वक्त एमिकासिन इंजेक्शन से भी टीबी का इलाज होता है। तो ये थे उसके basic use about the amikacin injection. आगे जानते हैं अबाउट द मेडिकेशन कि जो एमिकासिन जो ड्रग है तो उसका आप केमिकल स्ट्रक्चर यहाँ पे देख सकते हैं ये डायग्राम के अंदर। तो ये कहा जाता है कि एमिकासिन जो है वो सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव है कानामाइसिन एमिनोग्लाइकोसाइड मेडिकेशन के, and it is resembles in pharmacokinetic dose and toxicity. मतलब कि कानामाइसिन के जैसे ही उसके फार्माकोकाइनेटिक है, डोज एंड टॉक्सिसिटी भी है। और दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट कि ये एमिनोग्लाइकोसाइड क्लास का एंटीबायोटिक ड्रग है and a complex chemical structure resembling each other in a antimicrobial activity की इसका जो ये स्ट्रक्चर है एमिकासिन का वो उसको एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी प्रोवाइड करता है, जिसी के कारण हम कहते हैं कि it is a aminoglycoside class of antimicrobial drug की जो अलग-अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए यूज होता है। और इसकी जो एक्शन है वो बैक्टीरिसाइडल है। Bactericidal antibiotic because they kill bacteria directly. कि समझो कि कोई भी बैक्टीरिया है तो ये बैक्टीरिया को डायरेक्टली वो कर देगा kill. कि ये जो हमारी मेडिकेशन है एमिकासिन, वो डायरेक्टली बैक्टीरिया को जो है वो किल करेगी, जिसके कारण ये बैक्टीरिसाइडल एंटीबायोटिक मेडिकेशन भी कहा जाता है। तो उसका मैकेनिज्म क्या है? तो जो कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उसके अंदर जब प्रोटीन का सिंथेसिस होना ज़रूरी है, तो ये जो हमारा एमिकासिन है वो इनहिबिट करता है thirty S sub unit of ribosome की जो बैक्टीरिया, वायरस, फंगाई वगैरह भी एक टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिज्म है और उनके अंदर भी क्या प्रेजेंट होता है, सेल। तो वो सेल के अंदर जो अलग-अलग प्रोसेस होती है उसी में से एक प्रोसेस होती है ये प्रोटीन सिंथेसिस की, और प्रोटीन सिंथेसिस करवाने के लिए ज़रूरत पड़ती है रिबोसोम की। तो बैक्टीरिया के पास अलग-अलग टाइप के रिबोसोम्स होते हैं, जैसे कि ये थर्टी एस यूनिट वाला रिबोसोम है, फिफ्टी एस यूनिट वाला रिबोसोम है, और इस तरह से सेवेंटी एस यूनिट वाला भी रिबोसोम अवेलेबल होता है। तो ये एमिनोग्लाइकोसाइड या फिर जो एमिकासिन है उसका मेन रोल ये है कि वो इनहिबिट करते हैं थर्टी एस सब यूनिट को। अब थर्टी एस सब यूनिट के साथ जब ये हमारी मेडिकेशन बाइंड होती है तो ये क्या करती है, आगे प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करवाती है किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अंदर। And the term can also refer to as a more generally to any organic molecule that contain the amino sugar structures, कि जितने भी अमाइनो शुगर कंटेनिंग जो सब, सब स्ट्रक्चर्स होते हैं, ये सभी टाइप के जो मेडिकेशंस की जो एमिनो ग्लाइकोसाइड क्लास के हम मेडिकेशंस कहते हैं, कि जिसके अंदर एक एमिनो ग्रुप भी रहता है और साथ में शुगर ग्रुप रहता है। तो ये क्या करते हैं, ये जो थर्टी एस सब यूनिट होता है उसके साथ बाइंड होके क्या करते हैं, आगे जाके प्रोटीन सिंथेसिस को करवाते हैं इनहिबिट। अगर अब आप सोचिए कि बैक्टीरिया को अपनी ग्रोथ करवाने के लिए ज़रूरी होता है प्रोटीन का सिंथेसिस होना। अगर प्रोटीन सिंथेसिस होना ही समझो कि बंद हो जाते हैं किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अंदर, तो आगे वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म अपनी ग्रोथ नहीं करवा पाता। और इसी के कारण ये एमिकासिन जो है वो बैक्टीरियोलॉजिकल कैटेगरी में आता है कि जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरियाज होते हैं उनको किल करने के लिए और इनहिबिट करता है protein synthesis and contain as a portion of the molecule an amino modified glycoside. फिर आगे ये जो प्रोटीन है वो सिंथेसिस नहीं हो पाता और जिसके कारण बैक्टीरिया का जो प्रोटीन चाहिए वो मिलता नहीं है और उसके कारण वो उसकी जो है वो आगे जाके ग्रोथ इनहिबिट हो जाती है, because वो बैक्टीरिया अब कंप्लीटली किल हो जाते हैं। तो जितने भी बैक्टीरिया जो प्रेजेंट है वो किल होते जाते हैं और नए प्रोड्यूस नहीं होते, जिसके कारण जो पेशेंट की जो बीमारी है उसका इलाज हो जाता है आफ्टर गिविंग दिस इंजेक्शन।
तो इसी के कारण ये जो इंजेक्शन है वो अलग अलग ग्राम नेगेटिव इंजेक् इन्फेक्शंस के लिए यूज़ किया जाता है। तो ये है उसके इंडिकेशन एंड यूजेस। और उसमें जो हमने प्रीवियसली BASIC USE जाना, वैसे कि सेप्टिकेमिया, एब्डोमिनल सेप्सिस, कि जो सेप्सिस हो जाता है, जो जहाँ पे भी आपको इंजरी होती है वहाँ पे सडन होना स्टार्ट हो जाती है। फिर पोस्ट ऑपरेटिव यूटीआई, कि जो नॉर्मल आपका यूरिनरी ट्रैक और इन्फेक्शन के साथ यूरिनरी ट्रैक के जहाँ पे वहाँ पे इन्फ्लेमेशन हो सकता है, सूजन आ सकती है एंड इन्फेक्शन होता है बैक्टीरिया के कारण, तो उसको भी ट्रीट करने के लिए यूज़ होता है। ट्यूबरकुलोसिस इन्फेक्शन है, infection of bones, skin, soft tissue, joint and pelvic inflammatory disease, मतलब कि ऐसे अलग अलग टाइप के बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के जिसके अंदर हमारा यूरिनरी ट्रैक इन्वॉल्व है, हमारे बोन्स, स्किन है, उसके अलावा जो टिश्यूज़ वगैरह होती है, जॉइंट्स वगैरह है, सभी टाइप के इन्फेक्शंस को ये क्योर करता है। और उसमें भी जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरियाज होते हैं और उनके कारण होने वाले ये जो अलग अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शन जैसे कि मेनिनजाइटिस भी है, न्यूमोनिया भी है, ये सभी को क्योर करने के लिए एमिकासिन जो है वो यूज़ होता है। तो उसके डोज के बारे में हम जाने तो डोज ज़रूरी है, because dose ही आपको प्रोवाइड कराता है एक सेफ्टी कि कितना डोज इंजेक्ट होना चाहिए, कितना सेफ डोज है। तो इंजेक्टेबल सॉल्यूशन 50 एम जी पर एम एल या फिर 250 एम जी पर एम एल, ये अलग अलग दो स्ट्रेंथ जो है वो अवेलेबल होती है मार्केटेड फार्मूलेशन के अंदर। और यूजुअली आप यहाँ पे देखें कि जो एबॉट का ये जो फार्मूलेशन है उसके अंदर भी क्या है, 500 एम जी है 2 एम एल के अंदर। तो उसका मतलब ये हुआ कि 250 एम जी जितना मेडिकेशन है 1 एम एल के अंदर। इवन यहाँ पे भी आप देखो सेम 250 एम जी पर एम एल, यहाँ पे भी 250 एम जी पर एम एल। तो जो एडल्ट होते हैं उनके लिए ये डोज और जो छोटे बच्चों के लिए जो ये इंजेक्शन का जो डोज होता है वो 50 एम जी पर एम एल के लिए रहता है। तो पीडियाट्रिक डोज जो हम कहते हैं, ये पीडियाट्रिक डोज और ये एल्डर जो पेशेंट होते हैं उनके लिए जो ये डोज है 250 एम जी पर एम एल। जनरल डोज हम समझे तो 50 M G per K G per day divided intravenously और intramuscular every eight to twelve hours, मतलब कि दिन में दो बार जो है या फिर तीन बार ज़रूरत पड़ने पर इंजेक्शन ले सकते हैं। मतलब कि एट आवर्स तो एट इंटू थ्री हो गया twenty four hours, same like that twelve into two is equal to twenty four. मतलब कि समझो कि लोअर डोज में आप देते हैं इंजेक्शन तो एवरी एट आवर पे इंजेक्शन पेशेंट ले सकता है दिन में तीन बार, और फिर दो बार ले सकता है तो उससे भी बारह घंटे के टाइम इंटरवल पे दो बार भी ले सकते हैं। तो ये अलग अलग उसके क्राइटेरिया बेटे depend on the condition of patient. और ये खास याद रखना कि 50 एम जी पर के जी पर डे कि मतलब कि पर्सन का समझो कि वेट कितना है उसके अकॉर्डिंग टू डोज के, समझो कि पर्सन का वेट है 40 किलोग्राम जितना वेट है तो इसका डोज क्या होगा कि यहाँ पे खास समझना ज़रूरी है कि 50 के जी पर डे उसका मतलब क्या है कि 1 के जी का समझो कि पर्सन का वेट है तो मैक्सिमम टॉलरेटेड डोज होना चाहिए 15 एम जी। अगर समझो कि पर्सन का वेट है 40 किलोग्राम तो उसके लिए कितना डोज हुआ पर डे, तो 50 इंटू फोर्टी कर लेना है आपको। तो 15 इंटू फोर सिक्सटी और एक ज़ीरो आ जाएगा, तो 600 एम जी पर डे जो है वो हो गया maximum tolerated dose for that person की जिसका वेट है 40 किलोग्राम जितना। तो अब समझे कि आप उसको 600 एम जी आपको पूरा दिन में डिलीवर करना है, तो आप क्या कर सकते हैं कि आपके पास ये 250 एम जी पर एम एल का है तो फिर भले 600 है बट आप उसको उससे थोड़ा कम दे सकते हैं कि जिससे कोई ओवरडोज ना हो, साइड इफेक्ट ना हो। तो 250 एम जी पर एम एल है तो आप जो है वो उसको दिन में दो बार इंजेक्शन भी दे सकते हैं या फिर तीन बार भी इंजेक्शन दे सकते हैं डिवाइडेड डोज के अंदर कि लाइक आप 200 एम जी का इंजेक्शन भी दे सकते हैं थ्री टाइम्स, वो भी पॉसिबल हो सकता है, या फिर 250 एम जी का दो बार दोगे तो भी चलता है। तो इस तरह से कोई कॉम्प्लिकेशंस ना हो, हायर डोज डिलीवर ना हो, इस तरह से ये डोज अच्छे से कैलकुलेट करके ही पेशेंट को देना चाहिए, because ये मेडिकेशन के जो हम आगे साइड इफ़ेक्ट जानेंगे उससे आपको पता चलेगा कि अगर ये एमिकासिन को हायर डोज में दे दिया जाए तो क्या अलग-अलग कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। फिर किसी को यूटीआई है तो 250 एम जी आई वी और intramuscularly every twelve hour. Every twelve hour मतलब कि फर्स्ट ट्वेल्व आवर में आपने 250 एम जी का एक इंजेक्शन दे दिया पर एम एल कंडीशन में, और फिर 12 घंटे के बाद फिर से एक इंजेक्शन दिया है 250 एम जी पर एम एल। अब बहुत सारे स्टूडेंट ये सोचते हैं कि यहाँ पे क्यू लिखा है तो इसका मतलब क्या है, क्यू का मतलब होता है मेडिकल टर्म्स के अंदर एवरी।
कि जो मेडिकल टर्म्स होते हैं उसके अंदर जो क्यू होता है उसका मतलब ये होता है कि एवरी, तो क्यू एट लिखा है मतलब कि एवरी एट आवर, क्यू ट्वेल्व मतलब कि एवरी ट्वेल्व आवर। तो इस तरह से आप जो है वो इसको पढ़ सकते हैं। तीसरी कंडीशन जाने की जो फर्स्ट डोज समझो कि किसी को देते हैं तो ये ही आपको कैलकुलेशन याद रखने के 50 M G per K G based on the lean body weight के based on the person's body weight. और उसके तौर पे ज़्यादा से ज़्यादा समझो कि पेशेंट का 50 किलो वजन है, 60 के जी वजन है, तो उसके अकॉर्डिंग टू आप कैलकुलेट करके उससे थोड़ा कम रख के देना चाहिए, बिकॉज कोई साइड इफेक्ट ना हो और कोई एडवर्स ड्रग रिएक्शंस ना हो। तो ये था, समझ लिया आपने डोज के बारे में। आगे समझिए उसके एडवर्स इफेक्ट के बारे में। तो इसके एडवर्स इफेक्ट के तौर पे ऑटोटॉक्सिसिटी हो सकती है, हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस हो सकते हैं कि जो स्किन के ऊपर स्पेशली अलग-अलग जो एलर्जीज रिएक्शंस होती है, ऑटोटॉक्सिसिटी जो होती है वो डेवलप हो सकती है पर्सन को। फिर नेफ्रोटॉक्सिसिटी हो सकती है कि जो पर्सन की जो नेफ्रॉन्स वगैरह है, किडनी वगैरह है, वहाँ पे अफेक्ट कर सकता है। हीमोलाइटिक एनीमिया हो सकता है, ल्यूकोपेनिया भी हो सकता है उसके साइड इफेक्ट के तौर पे कि अगर इसका हायर डोज दिया जाए। हायर डोज मतलब कि किस कैसा डोज कि हमने जो अभी कैलकुलेट किया कि 40 किलोग्राम का जो कोई पर्सन है तो उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा 600 हंड्रेड एम जी पर डे आप इसको दे सकते हैं, 600 एम जी जितना। अगर आप उससे ज़्यादा हायर समझो कि 1000 एम जी जितना दे देते हैं वो पर्सन को, तो क्या हुआ, 600 की ज़रूरत थी तो आपने 1000 दे दिया, मतलब कि काफ़ी हाई डोज हो गया। तो ऐसे हाई डोजेज में फिर जो है वो कॉम्प्लिकेशंस डेवलप होते हैं, एडवर्स इफेक्ट डेवलप होती है। तो ज़रूरी है उसके डोज के बारे में जानना और डोज के अकॉर्डिंग टू ही मेडिकेशंस देने चाहिए। फिर एक्सेसिव यूज़ मतलब कि फ्रीक्वेंसी की भी यहाँ पे बात होती है कि थ्री डेज़ की थेरेपी है बट आप समझो कि सेवन डेज़ तक उनको कंटिन्यूस इंजेक्शंस देते हैं तो भी उसका हायर डोज हो जाता है। तो ऐसे कंडीशन में भी ये अलग-अलग एडवर्स इफेक्ट डेवलप होते हैं कि जैसे कि न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकेज हो सकता है, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया हो सकता है कि जैसे लो प्लेटलेट काउंट हो जाना कि जिसको हम कहते हैं मेडिकल टर्म के अंदर थ्रोम्बोसाइटोपेनिया, वो हो सकता है। पर्सन जो है वो नोजिया कंडीशन फील कर सकता है, उसके बाद वॉमिटिंग हो सकती है, एलिवेटेड लीवर एंजाइम्स हो सकते हैं एंड डायरिया भी हो सकता है, फ्लेबाइटिस भी हो सकता है। फ्लेबाइटिस मतलब कि जो वेन का इन्फ्लेमेशन हुआ, कि यहाँ पे ये जो आप वेन देख रहे हैं तो ये वेन्स का क्या हुआ है, इन्फ्लेमेशन, तो इसको मेडिकल टर्म में क्या कहते हैं, फ्लेबाइटिस।
फ्लेबाइटिस मतलब कि जो वेन्स है ये सब उनका होना इन्फ्लेमेशन। तो अगर हायर डोज दे दिया है किसी को, एक्सेसिव डोज दे दिया है, तो ये सब अलग अलग side effects, adverse effect develop हो सकती है। उसके अलावा हायर डोज ऑफ एमिकासिन में develop balance disorder. Balance disorder मतलब कि लॉस ऑफ बैलेंस, चक्कर आ सकते हैं पेशेंट को। ये खास कि जो वर्टिगो की जो हम कंडीशन कहते हैं, चक्कर आना, लॉस ऑफ बैलेंस, स्पिनिंग हो सकती है, बैलेंस डिस्टर्ब हो सकता है पर्सन का कि अगर काफ़ी हाई डोज डिलीवर हो जाता है, किडनी डैमेज हो सकती है उसकी, हियरिंग लॉस मतलब कि सुनना बंद हो सकता है, इंक्रीज द ब्लड यूरिया कि ब्लड के अंदर यूरिया इंक्रीज हो सकता है, इंजेक्शन साइड पे रिएक्शंस जैसे कि पर्सन को वहाँ पे पेन हो सकता है, वहाँ पे स्वेलिंग हो सकती है, रेडनेस वगैरह हो सकता है due to the side effect. फिर हायर डोज पैरालिसिस भी कर सकता है, result in inability to breathe, और कई बार वो पैरालिसिस के कारण ब्रीथिंग में भी डिफिकल्टी होती है। And if use during the pregnancy, अगर समझे कि प्रेगनेंसी के अंदर यूज़ किया जाता है तो it may cause permanent deafness in the baby, means cause the hearing loss in newborn baby. तो इसके कारण जो प्रेगनेंसी के जो कैटेगरी होती है उसमें कैटेगरी डी के अंदर है कि जो हाई रिस्क मेडिकेशंस होते हैं कि हाई रिस्क जिनके रिस्क सबसे ज़्यादा है कि अगर प्रेगनेंसी के अंदर आप दो तो ये कैटेगरी डी में आएगी प्रेगनेंसी कैटेगरी की जो रिस्की है देना, बिकॉज ऐसा रिस्क तो हम ले ही नहीं सकते कि जिसके अंदर आने वाले बच्चे पे ऐसी असर पड़े कि जो हियरिंग लॉस हो, तो प्रेगनेंसी के दौरान उसको यूज़ ना करें। ये एक एडवाइस रहेगी अबाउट द एमिकासिन। कॉन्ट्राइंडिकेशंस हम प्रिकॉशंस देखें तो drug is contraindicated for pregnant and breast feeding women. ये खास समझ लीजिए कि कॉन्ट्राइंडिकेशंस मतलब कि यूज़ करना ही नहीं है, डू नॉट यूज़, गलती से भी ये यूज़ नहीं होना चाहिए ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी और breast feeding. It cautionly use in patient with renal failure. Even जिनका रीनल फेल्यूर है वहाँ पे भी यूज़ ना करें, बिकॉज उससे क्या हो सकता है कि और ज़्यादा किडनी ख़राब हो सकती है, बिकॉज उसकी जो साइड इफेक्ट है वो है नेफ्रोटॉक्सिसिटी। प्रेगनेंसी के अंदर क्या कर सकता है, फीटल ऑटोटॉक्सिसिटी हो सकता है, परमानेंट डफनेस हो सकती है, हियरिंग लॉस हो सकता है न्यूबॉर्न्स के अंदर। With other ototoxic drug furosemide and minocycline, with nephrotoxic drug like vancomycin and cisplatin, elderly patient those with kidney disease and caution use of muscle relaxant, do not mix with any other drug in same syringe. कि जब इसको इंजेक्शन देते हैं तो इसके साथ किसी और मेडिसिन को कभी भी मिक्स ना करें। ये एक खास प्रिकॉशंस वाली टिप है। फिर कॉन्ट्राइंडिकेशंस विथ फ्यूरोसामाइड के फ्यूरोसाइड का माइड के साथ उसको यूज़ ना करें, मिनोसाइक्लिन के साथ उसको यूज़ ना करें, सीसप्लेटिन के साथ भी यूज़ नहीं करना, वेनाकोमाइसिन के साथ यूज़ नहीं करनी है। फिर जो एल्डरली पेशेंट्स है, दोज विथ किडनी डिसीज, वहाँ पे भी यूज़ ना करें। And caution the use of muscle relaxant with amikacin की अगर आप मसल्स रिलैक्सेंट दे रहे हैं तो एमिकासिन को उस वक्त जो है वो अवॉइड करें, डू नॉट यूज़. तो ये एक फर्स्ट कॉन्ट्राइंडिकेशंस की लिस्ट। उसके इंटरेक्शन हम जाने तो it may cause the ototoxicity use with loop diuretic और another aminoglycoside, so don't use them in a combination with amikacin की जो लूप डायूरेटिक्स होते हैं, फिर दूसरे जो एमिनोग्लाइकोसाइड्स होते हैं उनके साथ कभी भी कॉम्बिनेशन में ना दे, बिकॉज ये जो है वो एनहांस करवा सकता है ऑटोटॉक्सिसिटी रिएक्शंस को। Inactivation occurs if penicillin antibiotic is mix with aminoglycoside. अगर आपको पेनिसिलिन की जो हम कहते हैं कि एम्पीसिलिन है, एमोक्सिसिलिन, उसके साथ समझो कि एमिकासिन का कॉम्बिनेशन आपने बना दिया है तो इनएक्टिवेशन हो जाएगा, मतलब कि एंटागोनिस्ट इफेक्ट मिलेगी आपको कि उसकी जो इफेक्ट है वो कम्प्लीटली हो जाएगी स्टॉप। तो ऐसे कंडीशन में यूज़ ना करें। सेफ यूज़ के बारे में हम जाने तो for safe use of amikacin injection must follow the following condition. तो अगर किसी पर्सन को इसका सेफ यूज़ करना है तो सबसे पहले तो जान लीजिए उसके डोज के बारे में। तो यही लेक्चर के जो प्रीवियस में जाके आप जो डोज के बारे में वहाँ मैंने जो आपको समझाया है वो ज़रूर से एक बार देख लीजिए, जिससे सेफ डोज ही डिलीवर हो पेशेंट को। सेकंड, यहाँ पे समझिए कि इसके सेफ यूज़ के लिए आप क्या कर सकते हैं। सबसे पहले तो प्रॉपर डायग्नोसिस होना ज़रूरी है। बिना डायग्नोसिस के तो ये इंजेक्शन को कभी भी यूज़ नहीं करना चाहिए कि समझे कि आपको लगा कि किसी को नॉर्मल फीवर है, नॉर्मल कफ जैसा है, कोल्ड जैसी कंडीशन है, तो तुरंत बिना डायग्नोसिस के एमिकासिन का इंजेक्शन यूज़ ना करें। उस वक्त समझे कि नॉर्मल जो मेडिकेशन आते हैं कि पैरासीटामोल है, सेट्रिजिन है, कोई भी एंटीहिस्टामाइन है, उससे सबसे पहले तो पेशेंट को ठीक करना चाहिए। तो ये खास आपके लिए एडवाइस है कि डू नॉट प्रिस्क्राइब डायरेक्टली. सबसे पहले डायग्नोसिस होना ज़रूरी है और डायग्नोसिस के बाद जो हमने इंडिकेशंस जाने उसके अकॉर्डिंग टू ही पेशेंट को दे। फिर ज़रूरी है पेशेंट काउंसलिंग करना, बिकॉज समझो कि पास्ट के अंदर ऐसी हिस्ट्री थी कि समझो कि यही पेशेंट को एमिकासिन का इंजेक्शन लगाने से कोई हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन हो गई, एलर्जिक रिएक्शन हो गई, तो आप समझो कि काउंसलिंग नहीं करेंगे, बिना काउंसलिंग किए डायरेक्ट ये इंजेक्शन लगा दिया तो पेशेंट जो है वो मुश्किल में आ सकता है। तो अच्छे से पेशेंट काउंसलिंग के बाद ही उसको यूज़ करें। पेशेंट की मेडिकल हिस्ट्री जानना ज़रूरी है कि वो कौन से मेडिकेशन ले रहा है। अगर समझे कि वो डाययूरेटिक्स ले रहा है और डाययूरेटिक के साथ ये दे दिया तो ऑटोटॉक्सिसिटी हो सकती है, तो ये खास समझना ज़रूरी है। फिर इंजेक्शन जो है वो एक्सपर्ट्स के द्वारा ही दिया जाए, because इसके साइट ऑफ इंजेक्शन पे पेन हो सकता है, इन्फ्लेमेशन हो सकता है, रेडनेस हो सकती है। तो अगर जो एक्सपर्ट्स होते हैं वो ही ये इंजेक्शन को लगाए कि समझो कि इंट्रावेस्कुलर देना है, आईवी देना है, तो जो एक्सपर्ट हुए वो ही ये इंजेक्शन को दे कि जिससे कोई कॉम्प्लिकेशंस ना हो। And must read the warning, कि जो अभी हमने बात की कि warning, precautions and contraindications before the use. तो ये क्या है कि समझो कि आपने सिर्फ यूज़ ही जाने हैं बट कॉन्ट्राइंडिकेशंस नहीं जाने, तो उससे क्या होगा कि आप समझो कि कोई दो या तीन मिनट का कोई वीडियो देख लेते हैं, उसमें जस्ट उन्होंने BASIC USE में ही के बारे में ही बताया है, ये आपको वायल दिखाया है, तो क्या होगा कि उस वक्त आपके पास नॉलेज नहीं है उसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के, तो कॉन्ट्रा इंडिकेशंस आपको पता ही नहीं है और आपने समझो कि उसके BASIC USE के बारे में जान के डायरेक्टली ये किसी को इंजेक्शन दे दिया तो आगे जाके वो पेशेंट काफ़ी मुश्किल में पड़ सकता है। तो ये खास ज़रूरी है कि किसी भी मेडिकेशन के बारे में आप जब जानते हैं तो दो चीज़ें सबसे बड़े सबसे पहले जाने कि भले आपको यूज़ पता ना हो बट उसके साइड इफ़ेक्ट एंड कॉन्ट्रा इंडिकेशंस तो खास आपको याद रखने हैं कि जिससे कोई पर्सन जो है वो मुश्किल में ना आए, उसको आगे कोई कॉम्प्लिकेशंस ना हो। तो सेफ्टी के लिए ये एडवाइस या फिर ये जो इंस्ट्रक्शन है वो ज़रूर से फॉलो करिए कि जिससे उसका सेफ यूज़ हो सके। सो, जो हमारे लेक्चर के जो पीडीएफ्स होते हैं वो आप हमारे मोबाइल एप्लीकेशन है PHARMAROCKS, वहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं। तो PHARMAROCKS के पीडीएफ, पीपीटीज वगैरह आप एक्सेस कर सकते हैं rapid revision not affordable price में PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, ये वाला व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर है, यूज़ कर सकते हैं आप PHARMAROCKS, वहाँ पे एक्सेस करिए study material, test series and the video lecture. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करिए, iPhone है तो iPhone के लिए ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो good luck and all the best.